Hi welcome to my channel. इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर थर्टीन सॉल्व करेंगे। The ratio between the curved surface area and the total surface area of a right circular cylinder is one is to two. देखिए, curved surface area and total surface area में एक Right Circular Cylinder के ratio दे दिया है वन इज टू टू। ठीक है, तो इस जो यहाँ पर ratio दिया हुआ है ना, इससे हम क्या कर लेंगे, रेडियस फाइंड कर लेंगे। और जब रेडियस फाइंड कर लेंगे तब हम Volume निकाल सकते हैं, तभी जब हमें हाइट भी पता हो। तो हाइट को फाइंड करने के लिए हमें यूज़ करना पड़ेगा ये टोटल Surface Area दे दिया है सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो इसका यूज़ करके हम निकाल लेंगे हाइट। ओके, तो हम यहाँ पर सॉल्व करते हैं, देखिए क्या आता है सॉल्यूशन। तो पहले जो रिलेशन दिया हुआ है उसको लिख लेंगे। सिंस हमें दिया हुआ है, since curved surface area, curved surface area of the cylinder, ठीक है, of a right circular cylinder upon total surface area, upon total surface area is equal to दिया हुआ है one is to two, means one upon two. ठीक है, इतना वैल्यू दिया हुआ है। तो हम जानते हैं कि कर्व्ड Surface Area जो होता है वो होता है टू पाई आर एच, किसका, cylinder का, और अपान टोटल Surface Area कितना होता है two pi R H plus R, ये होता है, इक्वल टू दिया हुआ है यहाँ पर वन बाई टू। अब यहाँ पर देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर टू पाई और टू पाई कैंसिल हो जाएगा और आर भी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से आर भी, हमें बचेगा क्या, फाइनली हमारा जो बचेगा वो मिलेगा H upon H plus R equal to one upon two. It implies, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, मतलब कि ये इसको इधर और टू को इधर मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब कि आ जाएगा two H is equal to, यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन में तो मल्टीप्लाई करेंगे तो उतना ही आएगा एच प्लस आर। अब यहाँ से मिलेगा एच इधर माइनस कर लेंगे तो वो हो जाएगा two H minus H equal to R. ठीक है, एच को हम लेफ्ट साइड में ले गए हैं तो माइनस एच हो गया था। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर टू एच माइनस एच कितना हो जाएगा, एच हो जाएगा, एच बराबर क्या मिल गया, आर। तो हमें ये रिलेशन मिल गया है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रिलेशन है, तो इसको हम फर्स्ट मान लेते हैं। हमारा यहाँ पर दिया हुआ total surface area of the cylinder is six hundred sixteen centimetre square. तो आल्सो ये गिवन है कि total surface area, total surface area is equal to six hundred sixteen centimetre square. अब यदि टोटल Surface Area दिया हुआ है तो हम यहाँ पर फॉर्मूला लगा देंगे two pi r h plus r is equal to six hundred sixteen centimetre square. तो यहाँ पर अब r equal to H है, यहाँ देखिए यहाँ पर एच इक्वल टू आर है ना, तो इसी से, इसी रिलेशन से जहाँ जहाँ एच है वहाँ पे हम आर लिख सकते हैं, मीन्स टू पाई आर और इस एच की जगह पर लिख सकते हैं आर, तो r plus r equal to six hundred sixteen. तो यहाँ ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा since, since h equal to r, हमने यहाँ पर सॉल्व किया है इसलिए तो यहाँ पर यूज करते हैं, क्या मिलेगा देखिए टू पाई और ये हो जाएगा two r, two r into r, ये हो जाएगा टू आर स्क्वायर, मीन्स मतलब फाइनली इसको लिख सकते हैं हम लोग फोर लिख सकते हैं हम लोग कितना, four pi r square equal to six hundred sixteen. अब यहाँ पर जो है हमें पाई की वैल्यू रख देते हैं यहाँ पर, तो four into twenty two by seven into r square is equal to six hundred sixteen. It implies r square is equal to क्या हो जाएगा, देखिए जो भी है यहाँ पर सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन में डिवाइड मल्टीप्लाई कर देंगे सेवन से, क्योंकि इधर क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो सेवन से मल्टीप्लाई हो जाएगा और डिवाइड हो जाएगा ट्वेंटी टू से और फोर से, मीन्स फोर इंटू ट्वेंटी टू। यहाँ पर हम कैंसिल आउट करते हैं तो फोर वन जा फोर और ये कटेगा, तो फोर वन जा फोर कितना बचा, आ, दो बचा ट्वेंटी वन हो गया, फोर फाइव जा ट्वेंटी, एक बचा सिक्सटीन हो गया, तो फोर फोर जा सिक्सटीन। अब यहाँ इलेवन से हट जाएगा, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू और इलेवन वन जा इलेवन और कितना बचा फोर्टी फोर हो गया, तो इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, मतलब ये बचा टू वन जा टू और ये टू सेवन जा ट्वेंटी टू, मतलब कि सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होगा ये। मतलब कि फाइनली हमारा यहाँ पे आ गया r square is equal to forty nine. Okay, it implies r equal to क्या आ जाएगा under root forty nine. Both sides में यदि हम स्क्वायर रूट लेंगे तो, और यहाँ पे आ जाएगा ये अंडर रूट फोर्टी नाइन की वैल्यू क्या होती है सेवन इंटू सेवन लिख देंगे और पेयर एक बाहर निकलेगा, मतलब सेवन सेंटीमीटर आ गया, मतलब रेडियस आ गया सेवन सेंटीमीटर। यदि रेडियस आ गया सेवन सेंटीमीटर तो हाइट कितना होगा, it implies H कितना होगा, एच बराबर आर है यहाँ पर, तो इसी के अनुसार हमारा आ जाएगा सेवन सेंटीमीटर, ये भी आ जाएगा, मतलब हाइट और रेडियस दोनों जो है सेवन सेंटीमीटर हो जाएंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम निकालेंगे volume. So volume of the cylinder पूछा है, ठीक है, यहाँ पर देखिए क्या पूछा है, find the volume of the cylinder, find the volume of the cylinder. तो volume of the cylinder equal to क्या हो जाएगा, तो Volume निकालने के लिए आपको पता है ना रेडियस और हाइट निकालनी होती है, तो इसलिए हमने यहाँ पर रेडियस और हाइट दोनों निकाल लिया है। तो ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच, तो यहाँ हो जाएगा pi means twenty two by seven into R की वैल्यू भी सेवन है, सेवन स्क्वायर का मतलब हो गया seven into seven into H की वैल्यू कितना है, एच की वैल्यू भी सेवन है, ठीक है, सेवन हो जाए सेवन है, सेवन सेवन कट जाएगा यहाँ पे, और ये जो बचा हुआ है मल्टीप्लाई कर लीजिए तो सेवन सेवन जब फोर्टी नाइन होगा। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसको यहाँ पर एक बना देता हूँ पार्टीशन, ये ऊपर से ऐसे गया है, तो यहाँ पर वैल्यू जो है वो बन जाएगी कितना, twenty two multiplied by seven seven जा फोर्टी नाइन। तो अब बताइए फोर्टी नाइन में यदि मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी टू से तो कितना आएगा, नाइन टू जा एटीन, वन कैरी ओवर, फोर टू जा एट और एट और एटीन, एट और एटीन ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स और वन ट्वेंटी सेवन का seven two carry over, four two जा फोर टू जा एट और एट टू टेन, मीन्स आ जाएगा आपको one ten thousand one thousand seventy eight, क्या हो जाएगा centimetre cube. This is the required volume of the given cylinder. Okay, thank you so much for watching. Bye.